Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी मूली के परांठे। जी हाँ, मूली में से पानी निकालने की अब हमें बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ना ये फटेंगे ना ये टूटेंगे। तो ये देखिए, मैंने मूली के परांठे बनाए हैं, बहुत ही टेस्टी बने हैं और आप घी के साथ खाएं, दही के साथ खाएं, अचार के साथ खाएं, जिसके साथ मर्जी खाएं। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं अपने घर पर आसानी से इसे किस तरह से बनाएंगे। तो मैं तो मिर्च भी लेकर खा रही हूँ, तो आप भी खाइएगा इस तरह से बनाकर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने मूली ली है। मूली को मैंने अच्छी तरह से गर्म पानी से धो लिया है, क्योंकि इसके पत्तों में ना छोटे-छोटे हरे-हरे रंग के कीड़े होते हैं, तो आप ध्यान से इसे साफ़ कीजिएगा। और पत्तों को मैंने ये देखिए, बड़े-बड़े पत्ते जो थे ना, उन्हें मैंने तोड़कर अलग कर दिया है, क्योंकि वो किसी काम के नहीं होते हैं। तो छोटे-छोटे पत्ते हम डालेंगे मूली में। तो मूली को सबसे पहले मैं छील कर अच्छी तरह से इसे ग्रेट कर लेती हूँ और पत्तों को भी छोटा-छोटा कट कर लेंगे। तो चलिए फिर, तो ये देखिए फ्रेंड्स, ग्रेटर से मैंने मूली को ग्रेट कर लिया है और छोटे-छोटे पत्तों को भी बारीक बारीक कट कर लिया है। अब हम मिलाएंगे इसमें कुछ और चीज़ें जिससे इसका फ्लेवर काफ़ी बढ़ जाएगा। तो ये देखिए, ये मैंने लिया था हरा प्याज, दो हरे प्याज मैंने लिए थे और पांच मैंने ली थी हरी मिर्च। तो चॉपर में इन दोनों को मैंने अच्छी तरह से चॉप कर लिया है। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर आने वाला है इन दोनों चीज़ों से। तो अगर आपके पास हरे प्याज नहीं है तो आप सिंपल प्याज भी इसमें ऐड कर सकते हैं। हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। तो अब हम मिलाते हैं थोड़े और फ्लेवर्स। तो अब मैं डाल रही हूँ इसमें अजवाइन। बहुत ही बढ़िया रिश्ता है मूली का अजवाइन के साथ। और साथ में डाल रहे हैं साबुत जीरा। आप पाउडर भी डाल सकते हैं, जीरा पाउडर। ये है एक चम्मच भरकर सूखा धनिया पाउडर। और ये मैंने लिया है गरम मसाला आधा चम्मच। साथ में मैं इसके ऐड कर रही हूँ आमचूर पाउडर, थोड़ा सा खट्टा फ्लेवर भी आएगा। हल्दी मैं ले रही हूँ सिर्फ कलर के लिए, डाल देते हैं इसमें। और अब हम क्या करेंगे, अब हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च। थोड़ा सा स्पाइसी होगा ना परांठा, तो खाने में और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। और टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देते हैं हम इसमें नमक। तो सारे मसाले हमने डाल दिए हैं इसमें। तो अब हम इन्हें करेंगे अच्छी तरह से मिक्स। मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो हमने मसाले डाले हैं ना, वो एक जगह ही ना रह जाएं, इसलिए पहले इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना बहुत ज़रूरी है। तो कर देती हूँ मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स।
बहुत ही टेस्टी इस तरह से आप मूली के परांठे बना सकते हैं। सर्दियां हों तो गोभी का परांठा, आलू का परांठा, मूली का परांठा, मटर का परांठा। हाँ, याद आया मुझे, मटर का परांठा भी मैं आपके लिए बहुत जल्दी लेकर आने वाली हूँ। बताइए किस किस को पसंद है मटर का परांठा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और अब डालेंगे इसमें गेहूं का आटा। तो गेहूं का आटा इसके ऊपर ऐड कर रहे हैं और पानी हमें बिल्कुल एक बूंद नहीं चाहिए क्योंकि मूली में काफ़ी मात्रा में पानी होता है। तो अब हम लगा लेते हैं, जितना आटा इसमें लगेगा उतना हम डालकर इसका अच्छी तरह से आटा गूंद लेते हैं। तो मिक्स करते हैं अच्छी तरह से और देखते हैं कितना पानी चाहिए। देखिए अभी थोड़ा मुझे ये पतला लग रहा है, मतलब कि सॉफ्ट लग रहा है काफ़ी। अभी इसमें आटा और जाएगा क्योंकि परांठे हमने बनाने हैं, तो मैं इसमें और आटा ऐड कर देती हूँ थोड़ा सा, फिर मैं आपको दिखाऊंगी। तो डेढ़ बड़े चम्मच के करीब मैंने इसमें आटा और डाल दिया है। तो मिक्स करेंगे और फिर एक बार और गूंद लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने आटा इकट्ठा कर लिया है। ठीक है, आटा अच्छा इकट्ठा हो चुका है। अगर थोड़ी बहुत ज़रूरत पड़ेगी तो और डाल देंगे। अब मैं इसे रेस्ट के लिए रख देती हूँ और इसे बाद में मसल मसल का तैयार करेंगे क्योंकि मूली का परांठा आटा जो है ना थोड़ा पतला रहता है। तो आटा और डालकर मैंने इसे एक चम्मच बड़ा और आटा डालकर इसे मैंने अच्छी तरह से मसल मसल कर तैयार कर लिया। बहुत ही बढ़िया हमारा मूली के परांठे बनाने के लिए आटा लगकर तैयार हो गया है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं परांठे बनाने। तो परांठा बनाने के लिए मैंने एक पेड़ा तोड़ लिया है। गैस के ऊपर मैंने रख दिया है तवा। अब बनाते हैं परांठा। तो सूखा आटा मैंने लगा दिया है इसके ऊपर। सूखा आटा लगाकर ही इसे बेलेंगे तभी ये बढ़िया बिलेगा। तो अब हमें स्टफिंग भरने की मूली की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है, ना हमें टेंशन है कि हमारा परांठा फट जाएगा, टूट जाएगा। तो आराम से इसे बेलिएगा, जो मर्जी इसको शेप दीजिएगा, चाहे गोल दे दीजिए, ट्रायंगल दे दीजिए, स्क्वायर दे दीजिए। तो मैं तो चौरस ही दे रही हूँ। तो थोड़ा सा लगाते हैं इसके ऊपर घी, अच्छी तरह से फैला देते हैं और इसे करते हैं फोल्ड। दोनों साइड से फोल्ड करेंगे इस तरह से और इसका चकोर पेड़ा बना देते हैं। ये लीजिए, बन गया चकोर पेड़ा। तो बहुत ही आसान है, बस मूली अच्छी तरह से इसमें भर देनी आटे गूंदते समय। अगर हम मूली को अच्छी तरह से गूंद लें आटे में तो परांठा बनाना मुश्किल नहीं है। हाँ, स्टफ़ करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, पर उसे निचोड़ना पड़ता है ना, मूली को काफ़ी निचोड़ना पड़ता है, पानी निकालना पड़ता है, तो वो थोड़ा सा टफ है, पर कोई बात नहीं। अब इस तरह से आप अपने घर पर आराम से परांठे बनाइएगा, जब दिल करे बनाकर फटाफट एंजॉय कीजिएगा और सबको खिलाइए। सर्दियाँ का मौसम है, मूली के परांठे हो जाए गर्मा गर्म तो कहना ही क्या। तो लीजिए, परांठा मैंने बेल लिया है, चकोर परांठा बेल लिया है, तवा गर्म है, डाल देते हैं इसके ऊपर। तो चलिए फिर ये लीजिए, परांठा तो हमने डाल दिया है बनने के लिए, सिकने के लिए। तो दूसरा परांठा भी मैं इसी तरह से फटाफट बेल कर रख लूँगी।
तो क्विक सर्विस है, फटाफट हम बेल लेते हैं। पराठा एक और और ध्यान हमें तवे के ऊपर भी रखना है, पराठा हमने सेकने के लिए डाला है तो उसे भी पलटना है। तो फटाफट से मैं घी लगा लेती हूँ पराठे के ऊपर और इसे फोल्ड कर देती हूँ। ये लीजिए, पराठा एक और सीखने के लिए हो जाएगा तैयार। ये देखिए, पेड़ा बन गया। तो अब फटाफट हम तवे वाला पराठे को भी टर्न कर देते हैं। तो मीडियम फ्लेम रखिएगा, इसकी हाई फ्लेम मत रखिएगा क्योंकि मूली है, मूली को भी अच्छी तरह से हमें पकाना है। हाई फ्लेम पर ऊपर तो कलर फटाफट आ जाएगा, लेकिन मूली कच्ची रह जाएगी, इसलिए लो मीडियम फ्लेम पर इसे आराम से सेकिएगा। तो धीरे धीरे ही हम इसे सेकेंगे, एक बार फिर टर्न करेंगे और देखेंगे क्या हाल है हमारे परांठे का। तो अभी और सीखेगा थोड़ा सा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तो लगा दिया है मैंने एक तरफ घी, दूसरी तरफ भी लगा रही हूँ घी। आप इसे ऑयल के साथ भी बनाइएगा, सरसों के तेल के साथ भी बहुत टेस्टी लगते हैं, आप ट्राई कीजिएगा एक बार। मैंने किया था ट्राई, बहुत टेस्टी लगे थे। तो पलट देते हैं। ये देखिए, आहा क्या बढ़िया हमारा पराठा बनकर तैयार हुआ है। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट। और मूली का पराठा है तो खाने में ही लाजवाब बनता है। तो उलट पलट करते हुए सेक लेते हैं इसे। और घी के साथ खाएं, मक्खन के साथ खाएं, दही के साथ खाएं, अचार के साथ खाएं, किसी भी चटनी के साथ खाएं, सब के साथ ये बहुत टेस्टी लगने वाला है। वैसे तो गर्मा गर्म चाय और मूली का पराठा हो तो मज़ा ही आ जाता है। तो रख देते हैं इसे प्लेट के ऊपर। तो कैसा लगा आपको ये पराठा? देखने में देखने में तो बहुत सुंदर है, यमी है, खाने में बहुत टेस्टी है। तो इसी तरह से मैं दूसरा भी बना लूँगी और इसी तरह से मैं बाकी सभी पराठे बनाकर तैयार कर लूँगी। और आप सब्सक्राइब कर दीजिए ना तब तक, जब तक आप वीडियो देख रहे हैं तब तक सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक का बटन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो हमें इंतज़ार रहता है आपके कमेंट्स का, तो आप कमेंट भी करना मत भूलिएगा। आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी, कैसी लगी ज़रूर बताएं। और हरे मटर के अभी मैं परांठा आपके पास जल्दी से लेकर आने वाली हूँ, क्योंकि सर्दियों का मौसम है ना, गर्मा गर्म परांठे बहुत अच्छे लगते हैं। चाहे आप कोई भी परांठा खाइएगा, सिंपल आप अजवाइन वाला भी परांठा खाएंगे ना, वो भी बहुत टेस्टी लगता है। तो लीजिए, कर दी है मैंने इसकी प्लेटिंग और देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारे परांठे बनकर तैयार हो गए हैं। तो मैंने तो इसे घी के साथ रखा है, आप मक्खन भी खा सकते हैं, दही भी खा सकते हैं, जो मर्ज़ी खाइएगा। तो दोस्तों फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।